नमस्कार साथियों जितना मैं जानता हूँ जो हैम रेडियो जो है इसके बारे में भारत सरकार या राज्य सरकारें भी चाहती हैं कि जनता में जाग रुखता हो और हैम रेडियो अपरेटर्स की संख्या बढ़े और एक बात और बताई जाती है कि जो हैम रेडियो अपरेटर्स है या जो हैम रेडियो है ये सर्विस ये एमर्जन्सी में बहुत काम की हो सकती है तो अब हमारे में से अनेक साथियों के मन में ये शंका होती है ये जानने की इच्छा होती है उच्छा होती है आश्या अकांक कि इस मैं जितना समझता हूँ। इतने वीडियो तो भारत सरकार की तरफ से नहीं आयaire हमें यूट्फिप पर। जितना वीडियो हैम रेडियो के लिए इस चैनल पर आ गए हैं। तो हम अपना दाइतों भी समझते हैं और रेडियो से समंदित सभी विशों में जिनमें हैम रेडियो भी आता है उन विशों में जाग रुकता फैलाना अपना करतवे समझते हैं और ये कुछ भी नहीं हो पाता यदि हमें हैम रेडियो अपरेटर विकरांच शुकला जी का सा फश्कों को यह समझा दें कि अपात कालीन परिस्तितियों में एमर्जेंसी सिच्डैस में कैसे प्रिएग होता है हें रेडियो Okay प्रविंदर जी आपने मरे को पूछा कि amateur radio या ham radio जिसको हम बोलते हैं वो अपात कालीन स्तिती में या emergency में कैसे काम आता है देखिए वैसे तो आज जो government agencies हैं वो बहुत बहुत progress कर चुकी है compare to आज से 30 साल पहले हिंदुस्तान में एक dedicated national disaster relief force है इंडियर एफ जिसको हम बोलते है जो की जिनका main काम ही है कि ऐसा कोई disaster होता है तो वहाँ पे जाके attend करें बड़े disaster या छोटे disaster हर जगा इंडियर एफ जो है मैंने देखा है उनका presence साथ ही साथ में जो बाकी की जो state agencies हैं जिसमें की central armed police forces हैं या defense services हैं इनके already इंडिया में बहुत large network है communication के so आज की rate में शायद वो इतना relevant नहीं है लेकिन जो एक चीज हैम radio में बाकी सब agency से अलग है वो ये है कि most हैम radio operators जो हैं वो improvisation जानते हैं improvisation का मतलब है कि अगर equipment basic equipment में कुछ components missing है तो वहीं से जिस जगा पे वो हैं वहीं से कुछ ना कुछ improvise करके जिसको हम जुगाड बोलते हैं जुगाड करके वो जो है एक station जो है उसको establish कर सकते हैं जबकि majority जो government agencies है वो उनके बास dedicated equipment है वो चल गई तो चल गई अगर नहीं चली तो वो improvisation जो है काफी कम दर्जे की होगी compared to amateur radio अभी अगर आप मेरे को पूछते हैं तो बहुत सारे disasters जो हैं वहाँ पे amateur radio operator जो हैं वो अपना योगदान देना चाहते हैं लेकिन शायद आज उसकी इतनी requirement नहीं है लेकिन बहुत बार क्या होता है कि government agencies involved नहीं हो पाती कोई ऐसा disaster है जहां पे government agencies involved नहीं है या फिर किसी वजह से वो उतना respond नहीं कर पाए local agencies जो हैं वो उतना arrange नहीं कर पाए तो इस particular condition में जो हैम radio operators हैं वो काफी help कर सकते हैं और करीब है जैसे कि last जो मेरे को example जो मैंने देखा था वो था जब 2004 में जब सुनामी आई थी तो उस समय हम radio operators ने काफी हद तक state agencies की help की थी बहुत सारा communication अपना एंडेमा नेकोबार से mainland तक लेके आने के लिए और उसके बाद भी दो-तीन जो earthquakes या फिर floods हुए है recent years में उसमें भी बहुत सारे हम radio operators हैं जिनों ने अपना योगदान दिया है लेकिन एक चीज जरूर है कि 50 साल के मुकाबले अब government agencies जो है वो ज़्यादा capable है इस समय और वो भी उतनी ही speed से बलकि उससे ज़्यादा speed से mobilize कर सकते हैं अपने forces को लेकिन फिर भी कहीं न कहीं जो amateur radio है उसका अभी भी इस particular field में महतो है बड़ी अच्छी जानकारी के लिए विकरांच जी आपका धन्यवाद तो मान लीजिए मैं एक हैम radio operator हूँ और मेरे क्षेतर में मान लीजिए जबर दस्त आंदी तुफान आ जाए सारे मबाइल के टावर वावर सब उड़ जाए इंटरनेट सब ठप हो जाए लेकिन एक छोटी सी बैटरी और मेरा transmitter हो और उससे मैं फटाफट संपर्क साथ सकता हूँ सरकारित अंतर से कि यहाँ ऐसा हो गया है इस परकार के परिस्थितियां जब बनती है तो उनमें हैम radio operators बहुत काम के साबित होते हैं हुए हैं और होते रहेंगे जिनके भी मन में हैम license लेने की है वो एक दूसरा वीडियो आएगा जिसमें license के बारे में भी बताया जाएगा कैसे लिया जाता है इसके लावा इस channel पर अनेक वीडियो हैं हैम radio कैसे चलता है क्या है, ssb, usb सब अनेक परकार के वीडियो है सब के link इस वीडियो के description में मिल जाएगे आपको, नमस्कार